This video को शुरू करने से पहले अपने अपने कानों में टूटियां लगा लें, वरना आपके पापा आपकी गांड फाड़ देंगे। बाद में मुझे न कहना ये डिस्क्लेमर था। यार आज हम उन महान लोगों के बारे में बात करेंगे जिन्होंने हमारे लिए लड़की पटाना इतना आसान कर दिया फ़ोन बना के। तो इस काम में अकेले Alexander Graham Bell शामिल नहीं थे, और भी बहुत सारे लोग शामिल थे। तो आए हम जानते हैं telephone की history के बारे में। बात शुरू होती है 1667 से, जब रॉबर्ट हुक ने स्ट्रिंग telephone को इजाद किया। ये वही फ़ोन है जिसे हम बचपन में खेला करते थे, इसी की इजाद है। सन 1816 में फ्रांसिस रोनाल्ड ने स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल करके दुनिया का पहला वर्किंग टेलीग्राफ बनाया था। लेकिन इसका मसला ये था कि इससे मैसेज को कोडेड फॉर्म में भेजा जा सकता था, यानी कि सिर्फ पढ़ी लिखी लड़कियां ही इस मैसेज को पढ़ सकती थी। ये एक बहुत बड़ा मसला था जिसे आगे जाके जॉन फिलिप राइज ने सॉल्व किया, मगर इन्होंने भी फ्रांस में रहने वाले चार्ल्स की थ्योरी पर काम करते हुए किया। ये उसी दौर के लोग हो सकते थे जब एक दूसरे की हेल्प की मदद से चीज़ें बनाई जा सकती थी। लेकिन आजकल आजकल अपने दोस्त को बोलो यार मैंने यूट्यूब का चैनल बनाया है, इसे सब्सक्राइब कर दो, मगर उसके हाथ ऐसे कांप जाएंगे जैसे शराब पीते पीते हाथ कांप जाते हों। बहन चोद। मगर इसके साथ साथ कुछ ऐसे दोस्त भी पाए जाते हैं जो बहन के लौड़े मैसेज खोल के तक नहीं देखते यार, कुत्ते के बच्चे। चलो छोड़ो, गांड मारो इन सब की, वापस आते हैं telephone पर। तो हम कहाँ थे? चार्ल्स पर, चार्ल्स की थ्योरी पर। चार्ल्स का ऐसा मानना था कि इलेक्ट्रिसिटी के जरिए साउंड वेव को ट्रांसफर किया जा सकता है। इसी थ्योरी पे काम करते हुए जॉन ने फ़ोन बना डाला, मगर इसमें कई कमियां थी। जैसे मिसाल के तौर पे अगर हम किसी लड़की को फ़ोन करते हैं तो सिर्फ हम अपनी ही बातें सुना सकते हैं, अगली की आवाज़ सुनने के लिए हमारे कान तरस जाएंगे। फिर इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए एंटोनियो मोची, बहन ना कितना मुश्किल है यार, एंटोनियो मोची, एंटोनियो मोची ने भी एक फ़ोन बनाया, मगर इस फ़ोन को तो इतनी बुरी तरह से रिजेक्ट किया गया कि जब ये इसका पेटेंट फाइल करने गए
चला जा भोसड़ी के।
तो अब आते हैं आपके और हमारे हीरो Alexander Graham Bell, जिन्होंने फ़ोन बना के लड़कियां पटाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी कर दी। जी मेरे भाइयों, यही हैं वो। ऐसा माना जाता है कि Alexander Graham Bell की माँ और बीवी दोनों ही बहरी थी। यार मुझे ये समझ नहीं आता कि Graham Bell की जो वालदा थी, ये तो चलो ठीक है बहरी थी, इनको नहीं सुनाई देता था, लेकिन Graham Bell ने कैसे ढूंढ ली यार बहरी बेगम? <laughs> ये समझ नहीं आ रहा यार अपने को तो भाई, इसमें कोई फंडा है बाबा, कुछ ना कुछ तो है इसमें लोचा। चलो अगर तुम्हें पता है तो कमेंट करके बता दो यार, मेरे को तो समझ नहीं आ रहा भाई ये क्या फंडा है क्या लोचा है, अपने को तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा। अगर किसी को इसकी history के बारे में इतनी ज़्यादा डीपली पता है तो प्लीज़ मुझे बता दो, मुझे इसकी डीपली <laughs> इतनी गहराई में नहीं पता यार।
Back to the work, back to the work. Graham Bell ने 1871 में <laughs> जो वापस वही आ रहा है यार, दिमाग में इसकी बीवी घुस गई है बहनचोद यार। चलो छोड़ो यार। 1871 में Graham Bell ने फ़ोन पर काम करना शुरू किया। उन्होंने इस काम के लिए एक सेक्रेटरी भी रखा था जिसका नाम था थॉमस वॉटसन। Graham Bell ने हार्मोनिक टेलीग्राफ पर काम करना शुरू किया और इसे बेहतर बनाया और फिर उन्होंने नॉर्मल सा एक रिसीवर बनाया जो इलेक्ट्रिसिटी को साउंड में बदल देता था। 7 मार्च 1876 को Graham Bell ने अपनी इन्वेंशन के बारे में दुनिया को बताया और एक पेटेंट फाइल किया और Graham Bell को पेटेंट मिल गया। लेकिन Graham Bell को पेटेंट मिलते ही उसके ठीक दो घंटे बाद अमेरिका के अलीशा ग्रे भी अपना पेटेंट फाइल करने के लिए पहुंच गए, लेकिन वब तक बहुत देर हो गई थी, अब कुछ नहीं हो सकता था। वैसे हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एलिशा ग्रे एक पॉर्न स्टार का नाम भी है जो आज जिंदा हैं। अब तुम में से ज़्यादातर लोग जाके सर्च करेंगे कौन है ये, हम भी तो देखें। यार अभी तक अगर वीडियो पर हो ना तो एक सब्सक्राइब तो बनता है। फिर मिस्टर ग्रे ने अलेक्जेंडर पर इल्जाम लगाया कि तूने मेरी टेक्निक चुराई है। अब Graham Bell का पेटेंट कैंसिल भी हो सकता था, लेकिन फिर Graham Bell की कंपनी AT&T ने अलिशा ग्रे पे केस कर दिया, जिसका फैसला 1876 में Graham Bell के हक में हुआ और Graham Bell को पेटेंट मिल गया और अलिशा ग्रे के टेस्टिकल्स मुंह में आ गए। According to Wikipedia testicles is टट्टे। और फिर ये हमें इतना प्यारा सा तोहफा दे के दुनिया से रुखसत हो गए 2 अगस्त 1922 को। और Alexander Graham Bell के कुछ आखिरी वर्ड्स, उनकी वाइफ ने उनसे कहा don't leave me, तो अलेक्जेंडर ने आगे से जवाब दिया नो। ये गांडू भी अपनी बीवी से तंग आया हुआ था यार, और यकीन नहीं आता, यकीन करो सर्च करके देखो आपको इसका जवाब नो ही मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हुए एक शेर पेश करना चाहूँगा कि शायर अपनी शायरी में फरमाता है कि तू पैसा पैसा करती है, क्या होता है पैसे का, पैसे की लगा दूं ढेरी, मैं माँ चोद दूंगा तेरी, जे तू ना हुई मेरी। तो दोस्तों इसी बात पे एक सब्सक्राइब तो बनता है। Back to the topic. Graham Bell के फोन बनाने के 25 साल के बाद गैलीलियो मैक्रोनी ने 1896 में पहला रेडियो बनाया और इसने सन 1901 में समंदर के पार सिग्नल भेजा। अब telephone तो बन चुका था, अब रेडियो आने के बाद अब रेस लग गई वायरलेस फोन बनाने की। अब रेडियो बनने के बाद 1906 में रेगनाल्ड फेसेंडन ने इसी रेडियो पे काम करते हुए इसे बेहतर बनाया और उसके बाद रेडियो फोन का इन्वेंशन हुआ, जो बाद में मिलिट्री और नेवी ने इस्तेमाल करना शुरू किया। फिर उन्नीस में AT&T company ने अपना पहला टावर लगाया, जो कि इतना ख़ास कामयाब नहीं हुआ क्योंकि Graham Bell को एक बार कामयाबी मिल चुकी थी, अब बार बार थोड़ी ना मिलती है, ऐसा थोड़ी होता है यार। और फिर एक बार बेल लेबोरेटरीज ने इसे आगे बढ़ाने का सोचा 1960 में। उन्होंने सोचा कि एक बार क्यों ना रेडियो की टेक्नोलॉजी पे काम करके एक और कोशिश की जाए, क्योंकि एक बार तो ये लौड़े लग चुके थे। फिर AT&T कंपनी के एक इंजीनियर जॉर्ज स्विगर ने रेडियो की टेक्नोलॉजी पे काम करते हुए एक और वायरस फ़ोन बना डाला, जिसके लिए जॉर्ज को 10 जून उन्नीस सौ उनहत्तर को पहला नंबर मिला, जो ये था तीन चार चार नौ सात पाँच सिफर। ध्यान देने वाली बात तो यह है कि इसमें एक भी सिक्स नहीं है, सिक्स। फिर वही बात कि ये फ़ोन बिजनेस के लिहाज से इतना अच्छा नहीं रहा और ये एक बार फिर लौड़े लग गए। फिर आते हैं हमारे दूसरे हीरो martin Cooper, जिन्होंने पहला वायरलेस फ़ोन बनाया, सॉरी फ़ोन बनाया 1973 में। इस फ़ोन से कूपर ने पहली कॉल न्यूयॉर्क से न्यू जर्सी की थी। इन्हीं को ही पहले Mobile phone का अब्बू कहा जाता है, या यूं कहें तो इन्होंने ही लड़का और लड़की की दूरियां मिटाई फ़ोन बना के। और ये फ़ोन आम लोगों के लिए था जिसका वज़न लगभग दो किलो के बराबर था। मज़े की बात तो ये है कि ये फ़ोन इन्होंने मोटोरोला कंपनी के साथ मिल के बनाया था और फिर बाद में martin Cooper को मोटोरोला का सीईओ बना दिया गया। और फिर जापान में 1979 को पहला वायरलेस नेटवर्क बिछाया गया। बात मेरी ये समझ नहीं आई यार कि बहन चोद बनाया अमेरिका ने नेटवर्क गांडू जापान बिछा रहा है, क्या अजीब चूतिया चक्कर चल रहा था यार। खैर बड़े बुजुर्गों की बातें हम उन्हें थोड़ी ना कुछ कह सकते हैं। फिर 1983 में मोटोरोला ने लोगों के लिए हैंडसेट बनाना शुरू किए और दबा के बहन चोद नोट छापे, दबा के। अच्छा, पहले मोबाइल का नाम ज़ीरो ट्रिपल एट एक्स था। अच्छा, इस फोन की कीमत पता है कितनी थी? लगभग चार हजार डॉलर। बहन चोद इतना महंगा था यार ये। अभी तक बस हम इस फोन से लड़कियों से बातें ही कर सकते थे। फिर 1991 में फिनलैंड की एक कंपनी रेडियो लिंजा ने सेकंड जनरेशन पर काम करना शुरू किया, जिसके बाद अब Mobile phone से एसएमएस भी भेजे जा सकते थे। यानी कि अगर आप घर में छुप के बात करते हैं तो आप एसएमएस पे भी बात कर सकते थे। यार ये लड़का कितनी बारीकी से समझाता है। फिर इसके बाद 2001 में जापान ने थर्ड जनरेशन नेटवर्क पर काम किया और इसे बेहतरीन बना दिया, जो आजकल हम सभी इस्तेमाल करते हैं, जैसे वीडियो कॉलिंग, एमएमएस वगैरह वगैरह। अच्छा, फिर martin Cooper को अवार्ड दिया गया 2013 में पहला दुनिया का Mobile phone बनाने के लिए, जो उन्होंने मोटोरोला के लिए बनाया था। दोस्तों, इसी बंदे की वजह से लैट्रीन में हमारा टाइम बहुत अच्छा पास होता है। अच्छा, अब ये जानो किसने किसकी मारी और कैसे मारी। मोटोरोला की गांड सोनी और नोकिया ने मिल के मारी, लेकिन नोकिया ने ज़्यादा मारी। फिर नोकिया की गांड सैमसंग ने मारी, फिर एचटीसी ने अपना पहला एंड्रॉयड फ़ोन बना के सबकी गांड मारी, और फिर सैमसंग एंड्रॉयड पे कन्वर्ट हुआ और उसने फिर एचटीसी की गांड मारी, और आईफोन ने सैमसंग की गांड मारी, और अब दोनों ही एक दूसरे की गांड मार रहे हैं, लेकिन कॉन्डम लगा के।
अब आप ये कमेंट करके बताएं कि मैंने ये गांड का कॉम्बिनेशन बिल्कुल सही बिठाया है या थोड़ा ऊपर नीचे है, और साथ ही ये भी कमेंट करके बताएं कि आप अगली डॉक्यूमेंट्री इस अंदाज में किसकी देखना चाहते हैं। और वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो तखत पे बैठते हैं, वक्त की गांड मारते हैं, और टाटा और गुड बाय और लव you, आय हाय।